हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए जो अपना मैच रहेगा आयरलैंड वर्सेस बांग्लादेश के बीच में पहला टी ट्वेंटी खेला जाएगा। कैसे कुछ इस मैच के रिलेटेड प्रेडिक्शंस है। ओडीआई में तो बांग्लादेश अच्छा किया है, आ, बाकी अभी क्या कुछ चीज़ें जो है टी ट्वेंटी में बदल जाएगी, कौन से प्लेयर चेंज होने वाले हैं स्पेशली आयरलैंड की तरफ से उनके लिए, क्योंकि नए कप्तान है अभी के लिए ना, पॉल स्टर्लिंग और बलबर्नी कप्तान भी नहीं है, रेस्ट भी दे दिया गया उनको। तो क्या कुछ आज के लिए प्रेडिक्शन रहेगी, क्या प्लेइंग इलेवन है, क्या डिफरेंशियल पिक्स निकल कर आ सकते हैं, सब चीज़ें एक एक करके इसी वीडियो में जो डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आपको पूरा आखिर तक देखना है, आखिर तक देखोगे तो सब चीज़ें क्लियर रहेंगी एंड उसके साथ में फिर आप एक बेहतर अपनी जो टीम है वो बना पाओगे। तो ठीक है, आखिर तक वीडियो को देखना एंड साथ साथ वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोस है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन करना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। सभी जो टीम्स है, अपडेट्स है, गिव अवेज वगैरह आते हैं वो आपको वहीं पर देखने को मिलते हैं, तो मिस बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। जल्दी से जाके सबसे पहले Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। बात करते हैं अपने मैच की। Zahur Ahmad Chowdhury Stadium Chattogram में जो मैच है वो खेला जाएगा। वन थर्टी रहेगी इस मैच की हेडलाइन, पहला टी ट्वेंटी है। एंड वहीं पर अगर हम बात करें अपने इस वेन्यू की, तो भाई देखो ये वेन्यू भी ना थोड़ा सा दोनों के लिए अच्छा रहा है। बैटिंग फर्स्ट भी यहाँ पर अच्छी हुई है, बैटिंग सेकंड भी अच्छी है। इक्कीस मैच में से दस बैटिंग फर्स्ट, ग्यारह बैटिंग सेकंड ने जीते हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पर थोड़ा कम ही रहता है, बहुत ज़्यादा स्कोर जो है देखने को नहीं मिलता। बस हुआ क्या था कि जो अभी के लिए बीपीएल हुआ था ना, जिसके यहाँ पर सबसे जो रिसेंट मैचेस है वो खेले गए थे, उसमें जो स्कोर है वो थोड़ा अच्छा देखने को मिला था, मतलब one eighty four, two thirty eight, one seventy three, one fifty seven, ठीक है। वरना अगर हम आते हैं वापस से अपना वही इंटरनेशनल मैच के ऊपर तो वन फिफ्टी सिक्स के अराउंड आ जाता है यहाँ पर स्कोर, वन एक सौ तीस बनते, एक सौ चालीस बनते हैं। तो आज के लिए आज कहीं ना कहीं ना आप वही स्कोर मानकर यहाँ पर चल सकते हो, क्योंकि क्या है कि फ्रेंचाइजी क्रिकेट में थोड़ी बातें भी अलग हो जाती है, थोड़ा क्रिकेट अलग हो जाता है वहाँ पर। बट अगर इंटरनेशनल की बात करें तो आज के लिए आप वन फिफ्टी तक का ही जहाँ तक है स्कोर आपको देखने को मिलेगा, इससे ऊपर मिलने के चांस थोड़े कम रहेंगे। बट हाँ, विकेट्स किसको मिलते हैं, देखो वैसे तो ये बांग्लादेश के पिच है, स्पिन को बहुत ज़्यादा मदद होनी चाहिए, बट जब इस ग्राउंड की बात आती है ना तो यहाँ पर आपको क्या है कि भाई कभी कभार पेसर्स बहुत अच्छा करते हुए दिखते हैं, नहीं तो पेसर और स्पिनर्स के विकेट बहुत एक इक्वल दिखते हैं आपको, ठीक है। जैसे वहाँ पर तीन विकेट पेसर के, चार विकेट स्पिनर्स के, यहाँ पर पेसर के विकेट ज़्यादा है, यहाँ पर अगर बात करोगे बराबर रहे, यहाँ पर फिर आपको पेसर्स के विकेट ज़्यादा देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर जो इंटरनेशनल मैच हुआ था अभी नौ मार्च को इंग्लैंड वर्सेस बांग्लादेश के बीच में, उसमें भी छः विकेट पेसर और चार विकेट स्पिनर के थे। अब बात टोटल मैं आपको कैलकुलेशन भी करके बता देता हूँ, उसमें भी मेहनत आपको नहीं करनी है। देखो अट्ठाईस विकेट है पेसर्स के, अठारह विकेट है स्पिनर के। पिछले वो जो पांच मैचेस आपने देखे उसमें भी पेसर्स के जो विकेट है वो पहली इनिंग में ज़्यादा है, मतलब उन्नीस विकेट पेसर्स के पहली इनिंग में है, नौ विकेट सिर्फ उनको जो सेकंड इनिंग में मिले। वहीं पर अगर स्पिनर की बात करें वहाँ काम थोड़ा सा उल्टा हो जाता है, वहाँ पर सात विकेट पहली इनिंग में और ग्यारह विकेट सेकंड इनिंग स्पिन में देखने को मिलते हैं। अब आते हैं अपना सीधा प्लेइंग इलेवन के ऊपर।
कि बांग्लादेश की तरफ से प्लेइंग इलेवन क्या रह सकते हैं। देखो ओडीआई से ना चेंज ज़्यादा नहीं होगा, तमीम इकबाल बस गए तो उनकी जगह पर आपको ओपनिंग करते हो रोनी तालुकदार देखने को मिल जाएंगे। आज के लिए रखना है कि नहीं रखना है वो मैं आगे आपको स्टैट्स जब बताऊंगा ना तब बताने वाले। बाकी ये करेंगे ओपन। लिटन दास एक काफ़ी सही प्लेयर है, टी ट्वेंटी के रख सकते हो, काफ़ी सही फॉर्म में भी चलते हैं। नजमुल हुसैन साथ तो, तो मैं बोलूँगा पिछले भाई छः मैच से पता नहीं क्या ही कर रहा है। इंग्लैंड के अगेंस्ट में 51, 46, 47 में क्या ज़बरदस्त फॉर्म में बढ़िया चल रहा है ना बंदा, ले सकते हो बिल्कुल टीम में आप एज अ सेफ पिक आप इसको रख सकते हो। शकीब अल हसन अपनी बैटिंग बॉलिंग के लिए बनेगा ही, सेफ है। बाकी हाँ, जो भी लोग रिस्क लेते हैं ना, जो चार मेंबर में उससे बड़ी लीग्स में जो भी लोग रिस्क लेते हैं, देखो आ, हो सकता है आज आपके लिए शकीब अल हसन को सीवीसी ना करो, आपको उसी में अगर रिस्क लेना है। बाकी सेफ जाने वाले तो भाई एकदम प्राइमरी ऑप्शन बनता है, आपको पता है Shakib Al Hasan as an allrounder. बाकी यहाँ से हृदय रहेंगे आ, जो ठीक ठाक बैट्समैन है, बट कभी कभार ऐसा होता है कि बीच बीच में बहुत बड़ी बड़ी इनिंग खेल लेता है, तो ग्रैंड लीग के लिए सीवीसी आप एक दो कॉम्बिनेशन में हृदय को ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ से शमीम हुसैन है, थोड़ा बैटिंग में नीचे आता है, आधी से ज़्यादा बार ना पिछले दस बारह मैच के रिसेंट स्कोर है आ, वो तो मैंने लिखे नहीं इसमें बैटिंग नहीं है, वरना आधे से ज़्यादा बार तो शमीम हुसैन की बैटिंग यहाँ से नहीं आती है। बाकी मेहंदी हसन मिराज रहेंगे, एक मैच में चार विकेट थे, उसके अलावा तो ज़्यादा कुछ ना इन्होंने बीपीएल में किया था ना अभी अगर दो जो टी ट्वेंटी खेले, एक में चार विकेट थे, एक में विकेट लेस रहे थे। फिर आते हैं तस्कीन अहमद जो भाई लगातार अच्छा कर रहे हैं अभी के लिए। उसके बाद में मुस्तफ़िजुर रहमान, ये भाई अभी के लिए एक एक विकेट के साथ में चल रहा है। बाकी यहाँ से नसूम अहमद है, आ, इनका थोड़ा इफेक्ट आई थिंक कम ही रहेगा आज के लिए। बाकी उसके बाद में यहाँ से आते हैं हसन महमूद, जिनकी रिसेंट अगर हम बॉलिंग देखेंगे तो एक एक विकेट इनके भी रहे बीच बीच में, बस बीच बीच में कभी कभार दो भी निकाल लेते हैं। तो तस्कीन सॉरी मुस्तफ़िजुर रहमान या फिर आप हसन महमूद में से किसी एक को ले सकते हो। तस्कीन जहाँ तक मैं मानता हूँ इंपॉर्टेंट बनेगा और टीम में रखना ही चाहिए आपको। तो ये कुछ हो जाती है इनके प्लेइंग इलेवन। अब देखो इनके पास में बॉलिंग ऑप्शंस काफ़ी है, तो यहाँ से हसन महमूद है, नसूम है, रहमान है, अहमद है, उसका जो मिराज है, और फिर यहाँ से आता है शकीब अल हसन। तो पूरे भाई छः बॉलिंग ऑप्शंस है। अब इसमें देखो पूरी बॉलिंग कौन करा सकता है, तस्कीन अहमद, हसन महमूद, शकीब अल हसन, ये ऐसे बॉलर है जो पूरी बॉलिंग डाल सकते हैं। उसके बाद में यहाँ से नसूम अहमद के सबसे ज़्यादा अगर किसी के चांस है ना कि भाई या तो वो बॉलिंग करेगा नहीं या फिर उसके ओवर कट सकते हैं, तो वो यहाँ से नसूम अहमद के हैं, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा चांस बनते हैं, क्योंकि बाकी सब भाई मेहंदी हसन मिराज भी यहाँ से पूरे डाल सकता है। और बट एक चीज़ और ध्यान में रखना आ, कि सामने ना बहुत ज़्यादा लेफ्ट हैंड बैट्समैन नहीं है आयरलैंड की टीम में, तो आ, हो सकता है मेहंदी हसन मिराज के भी कट जाए और नसीम अहमद पूरे डाल जाए, तो ये दोनों थोड़े रिस्की मैं मानता हूँ आज के लिए, जो ओवर कम डालेंगे मेहंदी हसन मिराज नसूम, बाकी पेसर्स पूरे डाल सकते हैं, शकीब अल हसन पूरे चार ओवर डाल सकता है। उसके बाद में आता है नेक्स्ट निकल कर कि क्या कुछ आज के लिए आयरलैंड की तरफ से जो प्लेइंग इलेवन है वो रहने वाली है। तो आयरलैंड की तरफ से आपको रोस डायर जो है वो एक नए हैं बैट्समैन, आपको शायद पहली बार देखने को मिले। बाकी इन्होंने टी ट्वेंटी पहले खेल रखे इंटरनेशनल्स, जिसमें एक में सिक्सटी फाइव, एक में पाँच और एक में एक रन बनाया। ग्रैंड लीग के लिए ट्राई कर लेना, नया नया प्लेयर है, है भी ठीक। आ, बाकी उसके बाद में पॉल स्टर्लिंग है, ज़्यादा कुछ अच्छा फॉर्म यहाँ से पॉल स्टर्लिंग का रहा नहीं है। उसके बाद में बात की जाए लोरकन टकर, इन्होंने भी रिसेंट में काफ़ी सही जो रन है वो बनाए हैं। उसके बाद में हैरी टेक्टर, अब हैरी टेक्टर ने जो पिछले कुछ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स खेले थे ना, उसमें इन्होंने बॉलिंग कराई थी, विकेट भी निकाले थे। और अभी आपको पता है कि हैरी टेक्टर यहाँ से जब ओडीआई हो रहे थे तो उसमें भी बॉलिंग डाल रहा था। आज के लिए चांस बनेंगे कि शायद ये दो ओवर डाल जाए या ना डाल कर जाए, ठीक है। दो ओवर डाल सकते हैं नहीं, वो वाला सीन रहेगा। बाकी ऐसा सेफ जाने के लिए हैरी टेक्टर को टीम में तो रखेंगे ही, वो रिस्क तो नहीं लेने वाले क्योंकि एक दो ही तो बेहतर बैट्समैन आयरलैंड के पास में पूरी टीम में। बाकी उसके बाद में गैरेट डलानी की वापसी हो सकती है, जिनको ओडीआई में सिर्फ एक मैच में खिलाया गया था। आ, तो ये कुछ इनकी आ, अभी तक के पांच प्लेयर। उसके बाद में कर्टिस कैम्फर रहेंगे, ठीक ठाक कर जाता है। कर्टिस कैम्फर के भी एकदम मूड के ऊपर है, विकेट निकाले तो भाई सीधा चार पांच निकाले भाई, नहीं तो कुछ नहीं करके दिखाया। बाकी उसके बाद में डोकरल है, अब इनको डाल दिया है बैटिंग सेक्शन में। रीज़न सिंपल है, अभी तो पूरी बैटिंग ही कर रहा है, बॉलिंग थोड़ी कम करता है आजकल। बट अगर रिसेंट देखते हैं तो सब मैच में भाई एक देख दो दो ओवर इसने डाले हुए हैं, विकेट हालांकि नहीं मिला क्योंकि बॉलिंग में वो अब वो बात नहीं रही जो डोकरल की, अब वो बात जो है वो बैटिंग में आ चुकी है, तो बैटिंग ठीक कर लेता है। बट अपन बैटिंग सेक्शन से भी इसको इसलिए पिक नहीं करेंगे, इसको इसलिए टीम में नहीं रखेंगे क्योंकि बैटिंग में थोड़ा सा नीचे आएगा, इस वजह से भाई कर्टिस कैम्फर से ऊपर आ सकता है। उसके बाद में क्रैग यंग है जो काफ़ी अच्छा बॉलर है, टीम में रखना चाहो रख सकते हो। उसके बाद में मार्क अडायर है, ये तो वैसे ही भाई कंसिस्टेंट है, हालांकि चार मैच थोड़े से ख़राब थे बट वापस अभी फॉर्म में आ गए। उसके बाद में मैट हेम्फ्रीज है जो कि स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से डेब्यू कर सकते हैं। एंड उसके बाद में यहाँ से आते हैं ह्यूम है, जिन्होंने भाई अगर पिछले इनके पांच मैचेस देखे तो चार में विकेट निकाले, एक में नहीं। और बाकी अगेंस्ट बांग्लादेश तो कहर बन के टूटे थे भाई ओडीआई में, विकेट काफ़ी अच्छे इन्होंने निकाले थे। तो ये हो जाती है आज के लिए जो आयरलैंड की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब इसमें पूरे ओवर देखो कौन डाल सकता है कौन नहीं डाल सकता, वो मैं आपको बता देता हूँ। इनके पास में भी क्योंकि बॉलिंग ऑप्शंस ना काफ़ी है, ह्यूम है, हम्फ्रेज है, अडायर है, क्रैग यंग है, डोकरल है, कैम्फर है, डलानी है, और उसके बाद में अभी तो ट्रैक्टर भी बॉलिंग कर रहा है। तो भाई देख लो बॉलिंग ऑप्शंस इनके पास में बहुत सारे, तो ये कहना इनके तरफ से थोड़ा मुश्किल होगा कि किसके ओवर आज के लिए कट सकता है। फिर भी जो बिल्कुल सेफ बॉलर बनते रहे, जो पूरे ओवर डालने के एकदम उनके चांस रहेंगे, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ से एक तो मार्क अडायर है जो भाई पूरे ओवर डाल सकता है, पूरे के पूरे आपको चार इनकी तरफ से देखने को मिल सकते हैं। एक क्रैग यंग है, ये तीन से चार ये कुछ भी डालकर जाएंगे तो वो ओवर्स इनके हो सकते हैं। ह्यूम की तरफ से आपको मैक्सिमम ओवर यहाँ से देखने को मिल सकते हैं, मतलब तीन से चार ओवर इनके। बाकी यहाँ से सब आपको या तो दो दो तीन तीन ओवर डालते हुए दिख जाएंगे, किसी का एक किसी का तीन, ऐसा देखने को मिलने वाला है। अब इसमें एक चीज़ है कि डोकरेल की बॉलिंग जहाँ तक कंफर्म नहीं है, बाकी ट्रैक्टर बॉलिंग करा सकते हैं सामने, क्योंकि शकीब अल हसन रहेंगे तो उनके सामने ट्रैक्टर को बॉलिंग कराने भेजा जाएगा। तो ये हो जाती है इनकी कुछ आयरलैंड की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब उसके बाद में आते हैं एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि शुरुआत कौन करेगा। देखो शुरुआत में कभी कभार यहाँ से नसूम अहमद भी डाल जाता है शुरू में, बट आज के लिए जो मेरे को लगता है कि मुस्ताफिजुर रहमान और तस्कीन अहमद और हसन महमूद से जो है शुरुआत की आ, कराई जा सकती है पावर प्ले ओवर्स में। उसके बाद में अगर हम बात करें अपने आयरलैंड की तरफ से तो यहाँ से फिर आपको अडायर और यंग डालते हुए दिखेंगे शुरुआती ओवर्स में, और हो सकता है यंग के साथ में आपको ह्यूम भी डालता हुआ दिख जाए, क्योंकि होता है ना कभी कभार एक एक ओवर करा के छोड़ दिया जाता है। तो यही तीन है जो शुरुआत में आपको डालते हुए दिखेंगे। डेथ की बात की जाए तो उसमें अडायर आएगा एक तो, और बाकी दूसरा कोई भी बॉलर आ सकता है। और डेथ बॉलिंग क्या है कि बिल्कुल कंफर्म नहीं होते, वो सिचुएशन के हिसाब से चेंज हो सकते हैं, तो ये ध्यान रखना।
और बांग्लादेश की तरफ से डेथ में कौन डालेगा? बांग्लादेश की तरफ से भी वही तीन है, हसन महमूद, मुस्ताफिजुर, तस्कीन, यही भाई शुरुआत में यही डेथ में डालने वाले, बीच के ओवर तो फिर वो स्पिनर से डलवाए जाएंगे। देन आते हैं इनके वेन्यू सॉरी बेंच प्लेयर्स के ऊपर पहले आते हैं, वेन्यू पर थोड़ा बाद में आएंगे। आ, तो इनके पास में वाइट है जो भाई कुछ ज़्यादा खास तो नहीं कर पाया, एक एक विकेट निकाला भाई ने बीच बीच में। राइट आर्म लेग ब्रेक है, हो सकता है वाइट को खिला लिया जाए यहाँ से हम्फ्राइज की जगह पर। उसके बाद में फियोन हैंड है जिनके अगर हम पिछले पाँच छः मैचेस की बात करें तो ज़्यादा विकेट्स तो उन्होंने निकाले नहीं है, राइट आर्म मीडियम है। उसके बाद में मेश जो है वो डेब्यू कर सकते हैं, राइट आर्म मीडियम ही है। आ, तो अगर देखा जाए तो भाई बॉलिंग ऑप्शन ही आयरलैंड के पास में, तो बैटिंग में तो कोई चेंज होगा नहीं, होगा तो शायद हम्फ्राइज की जगह पर यहाँ से आपको कोई एक एक्स्ट्रा पेसर या फिर वाइट आपको खेलते हुए दिख जाए। बांग्लादेश की तरफ से बात की जाए, इन्होंने थोड़ा नया एडिशन किया है ना टीम में, रिशादत हुसैन है जिनके अगर हम पिछले पाँच छः मैचेस में विकेट देखें तो सिर्फ दो में विकेट है, बाकी में विकेटलेस। जाकिर अली के देखें तो भाई इन्होंने भी कुछ बहुत ज़्यादा अच्छा स्कोर बनाया नहीं है, हालांकि हर मैच में डबल डिजिट पर ज़रूर पहुंच जाते हैं, बट कोई बहुत बड़ी इनिंग भी नहीं है। उसके अलावा यहाँ से शरीफुल इस्लाम है जिनका फॉर्म उतना ज़्यादा अच्छा रहा नहीं है, बट अगर खेलते हैं तो आप ट्राई अगर इनको करना चाहो तो कर सकते हो, हालांकि चांसेस काफ़ी कम ही रहने वाले हैं। नेक्स्ट अगर हम आते हैं अपने इस वेन्यू पर रिसेंट फॉर्म क्या कुछ है, तो यहाँ से अगर हम रिसेंट की बात करें तो उसमें क्या क्या आपको देखने को मिलता है। अगर हम बांग्लादेश के पिछले तीन मैचेस देखते हैं तो इंग्लैंड वर्सेस बांग्लादेश का जो हुआ था अभी नौ मार्च को हुआ था ये मैच, जिसमें कि शांतो के भाई फिफ्टी वन थे, हृदय ने ट्वेंटी फोर बनाए थे, शकीब अल हसन ने बनाए थर्टी फोर, विकेट दो महमूद के थे, एक नसूम, एक तस्कीन, एक मुस्तफिजुर रहमान और एक शकीब अल हसन का था। उसके बाद में अगर हम यहाँ पर जाए 21 सितंबर 2019 में जो मैच हुआ था उसमें आपको शकीब अल हसन बैटिंग से, बाकी बॉलिंग और मुस्तफिजुर रहमान और शकीब अल हसन ही देखने को मिलते हैं। एंड अगर हम यहाँ से एटीन ऑफ सितंबर वाले मैच की बात करें तो इसमें लिटन दास आ जाता है बैटिंग में, बट बॉलिंग में वही दो कॉमन पिक्स शकीब अल हसन और यहाँ से मुस्तफिजुर रहमान, तो ये हो जाते हैं आज के लिए पिक्स। अब देखो मेरे को ना शकीब अल हसन से उतनी ज़्यादा उम्मीदें नहीं है कि बॉलिंग में विकेट लेगा, बट अगर ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात की जाए तो हाँ वो ज़रूर वो दे सकता है कि मतलब दोनों चीज़ों को मिलाकर एक विकेट कुछ पंद्रह बीस रन तो वो ठीक ठाक पॉइंट्स जो बन जाते हैं। उसके बाद में आते हैं अपने वेन्यू लीडर्स के ऊपर कि इस वेन्यू पर आखिर भाई जो रन्स वगैरह है वो किस किस ने बनाए हैं। शकीब अल हसन है 27 मैचेस में 746 रन है, 39 का एक काफ़ी अच्छा एवरेज है। उसके बाद में लिटन दास है 21 मैच में 550 रन एंड 26 का एवरेज आपको इनकी तरफ से देखने को मिल जाता है। उसके बाद में यहाँ से नजमुल हसन शांतो है जिन्होंने 19 मैच में 342 रन बनाए और एवरेज हालांकि इनका मैं बोलूँगा कि थोड़ा सा ख़राब है यहाँ पर नजमुल हसन शांतो का। तालुकदार का तो भाई और ज़्यादा ख़राब है, चौदह मैच में दो सौ सत्ताईस और एवरेज है सिक्सटीन का। और उसके बाद में मेहंदी हसन मिराज से तो चलो वैसे ही आप बॉलिंग की उम्मीद कर रहे थे, बैटिंग तो देखना मत। और फिर आते हैं शमीम हुसैन जिन्होंने पाँच मैच में मात्र 95 रन और 31 का इनका एवरेज है। तो ये हो जाते हैं कुछ हमारे आज के जो वेन्यू लीडर्स थे, जिसमें कि एक तो शकीब अल हसन, एक आप लिटन दास को भी कहीं ना कहीं मान ही सकते हो, यही दो अच्छे निकल कर आते हैं, बाकी सबका एवरेज तो फिर बीस से यहाँ से नीचे ही है।
बॉलिंग सेक्शन की बात करें उसमें भी शकीब अल हसन में सबसे ऊपर है सत्ताईस मैच में तीस विकेट्स के साथ में। उसके बाद में तस्कीन अहमद इक्कीस मैच में छब्बीस, मुस्ताफिजुर रहमान ने अठारह मैच में बाईस। आप देखोगे ना तो जो पेसर्स है उन्होंने ज़्यादा अच्छा किया हुआ है, जैसे दोनों पेसर ने भी बढ़िया विकेट निकाले। मिराज और यहाँ से महमूद की बात, सॉरी मिराज की बात करें तो बाईस मैच में यहाँ से तेरह विकेट है, ठीक है। महमूद ने चलो सात में आठ फिर भी निकाले। नसूम अहमद की बात करें तो बारह मैच में आठ विकेट है। इकलौता स्पिनर है शकीब अल हसन जिसको विकेट मिले थोड़े बहुत जो इस ग्राउंड पर है ना। आ, बाकी यहाँ से मेहंदी हसन मिराज और नसूम अहमद का तो हाल आप ऑलरेडी देख सकते हो। बात की जाए अपने अब आगे निकलकर हेड टू हेड की, अब तक इन दोनों टीम्स के बीच में पांच मैचेस हो चुके हैं जिसमें कि तीन जीते बांग्लादेश ने, एक जीता आयरलैंड ने और एक रहा यहाँ पर भाई नो रिजल्ट या टाई ऐसा कुछ समझ लो। उसके बाद में अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं अपना हेड टू हेड लीडर्स की, तो हेड टू हेड लीडर्स में क्या है, शकीब अल हसन है जिन्होंने पांच मैच में बनाए हैं अठहत्तर। उसके बाद में अगर बात की जाए पोल स्टर्लिंग की, तीन मैच में भाई सैंतालीस रन इनके हैं। तो हेड टू हेड में तो ऐसा कोई स्टैट्स है नहीं क्योंकि दोनों टीम्स की तरफ से तो नए नए प्लेयर है। लास्ट टाइम जो इन दोनों टीम्स का मैच हुआ था ना वो हुआ था 2015-16 वाला जो वर्ल्ड कप था ना उसमें खेला गया था। अब तब से दोनों टीम्स जो बहुत ज़्यादा बदल चुकी है, तो हेड टू हेड स्टैट्स ज़्यादा देखने को मिलते नहीं है, सिर्फ यही दो प्लेयर्स के। उसके बाद में अगर हम बॉलिंग की बात करें तो उसमें पॉल स्टर्लिंग उस टाइम पर बॉलिंग करा था तो भाई दो मैच में पाँच विकेट भी है, अभी तो हालांकि नहीं कराता है। डोकरेल का भी सेम सीन है, तीन मैच में तीन विकेट उनके और शकीब अल हसन चार मैच में मात्र दो विकेट लिए इन्होंने अगेंस्ट आयरलैंड, और एवरेज स्ट्राइक रेट बहुत ज़्यादा हाई है। उसके बाद में आ जाते हैं अपनी टीम के ऊपर कि आज के लिए जो हमारी टीम है वो क्या रह सकती है। तो टीम की बात करें तो लिटन दास है जो मैंने as a wicket keeper pick किए हुए हैं। टकर को मिस किया है, टकर अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो, कैम्फर की जगह पर आपके पास में एक सिंपल ऑप्शन रहेगा टकर को पिक करने का। आ, बाकी पॉल स्टर्लिंग, हुसैन हृदय है, स्टर्लिंग इसलिए क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है लेने का तो लेना ही पड़ेगा। शकीब अल हसन, टेक्टर, कैम्फर और यहाँ से हसन मिराज है। बाकी तस्कीन अहमद, मुस्ताफिजुर और अडायर है। मैंने यहाँ से मिस किया हसन महमूद को, ठीक है, तो वो एक है। अब वही एक ऑप्शन बनता है कर्टिस कैम्फर की जगह पर, चाहे आप हसन महमूद रख लो, चाहे आप यहाँ से लोरकन टकर रख लो। तो ये हो जाती है टीम। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए, जैसा मैं बोला कि सेफ जाने के लिए तो शकीब अल हसन के साथ में ही जाएंगे। जो लोग मिनी ग्रैंड लीग वगैरह खेल रहे हो उसमें आप इनको as a captain vice captain छोड़ सकते हो, ठीक है। टीम में तो फिर भी रखना। बाकी शकीब अल हसन अभी अपन स्मॉल लीग के लिए टीम बना रहे हैं तो कैप्टन शकीब है हमारे, वाइस कैप्टन के लिए मैं गया हूँ यहाँ से लिटन दास के साथ में। स्पेशली अगर बांग्लादेश फर्स्ट बैट करती है तो उस केस में तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे यहाँ से Liton Das as a vice captain. बाकी चाहो तो टैक्टर को ट्राई कर सकते हो आप एज अ वाइस कैप्टन के लिए। तो ये तो हो जाती है आज के लिए टीम एंड सब चीज़ें। भाई अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सभी जो टीम्स अपडेट्स गिव अवेज है वो आपको वहाँ पर मिल जाते हैं, तो मिस बिल्कुल नहीं करना है। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।